कहते हैं कलयुग के देवता Baba Shyam है, तो वहीं कलयुग की देवी की अगर हम बात करें तो वो है नारायणी जी। और नारायणी जी का जो एक स्वरूप है वो झुंझुनूं में रानी सती माता के नाम से विश्वविख्यात है। कौन है ये सती माता, जानेंगे। हमारे साथ में अरुणा जी मौजूद हैं। अरुणा जी, रानी सती माता या फिर दादी जी का एक स्वरूप या फिर हम कह सकते हैं उनकी एक छोटी सी कृपा आपके ऊपर हुई है जो आप झुंझुनूं की उन कलयुग की देवी नारायणी का पूरा प्रचार प्रसार आप कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो दर्शकों को और आम नागरिक को हम ये बताना चाहेंगे क्योंकि हर एक व्यक्ति नारायणी जी से परिचय उसका नहीं है, झुंझुनूं की रानी सती माता से उसका परिचय नहीं है, तो थोड़ा सा संक्षेप में उनका परिचय आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, रानी सती दादी आज से साढ़े सात सौ वर्ष पूर्व जन्म हुआ। जब जन्म हुआ तो अग्रवंश में उनका जन्म हुआ, इसलिए लोग ज़्यादा करके नहीं जानते हैं। और वो झुंझुनूं में वास कर रही है। उनकी कृपा जब पड़ी मेरे ऊपर तो मैंने एक प्रण लिया कि जिस तरह बाबा और माँ दोनों एक ही कुल से, दोनों ही पांडव कुल से हैं और दोनों ही कृष्ण भगवान के वरदान से कलयुग में अवतार लिए हैं। तो बाबा को सब जानते हैं। आलू सिंह जी ने बहुत उनका किया, उनके जाने के बाद और प्रचार बढ़ा है। इसी तरह से माँ का मैं आज से पच्चीस साल हो गया मुझे, जब झुंझुनूं में एकदम कोई नहीं जाता था, तब से माँ का प्रचार प्रसार में मैं लगी हुई हूँ, कॉलोनी से लेकर के, समाज से लेकर के, और आज पूरे भारत में जाती हूँ। एक ही चीज़ बना बताना चाहूँगी कि रानी सती दादी सतियों की सिरमौर है और माँ दुर्गा का अवतार है कलयुग में। इसीलिए हमें हर जाति को मानना चाहिए, ये नहीं रखे कि वो सिर्फ एक जाति से किसी का उससे वो है, सभी की अपनी अपनी कुल देवी होती है। लेकिन रानी सती दादी आप जब भगवान ने वरदान दिया, जिस तरह बाबा पूजे गए हैं उस तरह माँ को भी सब आए और उनका चमत्कार देखे। मैंने मेरे जीवन में देखा है और बहुतों के जीवन में मैंने देखा है होते हुए। तो मैं चाहूँगी कि रानी सती दादी को दुर्गा रूप में, नारायणी रूप में, मैं तो नारायणी ही बोलती हूँ और नारायणी के नाम से ही उनको विख्यात भी कर रखी हूँ। लोग आधा लोग यही बोलते हैं माँ के चारों धाम की जय, दुर्गा माँ, माँ की जय, नारायणी की जय। और कलयुग में बाबा के साथ साथ माँ भी पूजे जाए। हमारे घर में भी माँ और बाबा होने से परिवार चलता है। कलयुग में भी माँ और बाबा, बाबा मैं श्याम बाबा को मानती हूँ और माँ रानी सती दादी को मानती हूँ। तो इनको हर व्यक्ति को आना चाहिए, उनके शरण में जाना चाहिए और माँ दुर्गा को कलयुग में कौन अवतार है ये जानने का अधिकार है।
अरुणा जी, कहते हैं कि जिस पर कृपा श्याम की हुई उस पर कृपा करे सब कोई। आपके बारे में जो चर्चा हमने सुनी है, आप असम से आप बिलोंग करते हैं, तो ऐसी कौन सी वो कृपा हुई कि आप असम से आप राजस्थान आए, हालांकि वो शादी हो के आए, लेकिन वो कृपा कब हुई और उसके बाद में क्या-क्या व्यवधान आपके इस भक्ति के इस रास्ते में आए और उन्हें आपने कैसे पार किया?
देखिए, मैं शादी होकर आई, मैं दुर्गा की बचपन से इष्ट रही हूँ और मुझे तब तक नहीं पता था कि रानी सती दादी दुर्गा का ही रूप है। और मुझे बच्चे नहीं हुए, बच्चे डॉक्टर ने मना कर दिया था कि माँ नहीं बनेगी, लेकिन बोलते हैं ना कि चमत्कार को नमस्कार है और भगवान है तो हम है। आज हमारा भारत पूरे जितने भी हैं, मेरे ख्याल से 75% लोग भगवान के पर विश्वास रखते हैं और होता भी है। यदि विश्वास है तो भगवान है, नहीं तो पत्थर है। तो मेरे को जब सपना आया और हुआ और मैं Jhunjhunu गई और मैं दो महीना बाद प्रेग्नेंट हुई, नौ महीना बाद बच्चे हुए और मैं वहाँ से इस तरह जुड़ गई कि मेरी जब तक साँसें हैं माँ तेरे से, तेरी कृपा मेरे ऊपर रहे और मैं एक एक बंदे को जा जा कर के बताऊंगी कि ये मेरी माँ की कृपा है। आप लोग को जिसको भी परेशानी है, जो हो नहीं पा रहा है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे व्यापार हो, चाहे सांसारिक जीवन हो, जिसका नहीं हो पा रहा, मैं एकदम बिंदास से बोलती हूँ कि आप लोग जाइए, मेरी गारंटी मैं मोहर लगाती हूँ कि आप जाइए, आपका काम होगा। तो मैं चाहती हूँ जो मुझे मिला वो पूरे संसार को मिले। और उस दिन से मैंने एक शपथ खा ली, सौगंध खा ली कि कितना भी कांटे आए, बाधा आए, मुझे चलना है। हाँ, रुकावटें तो हर काम में, अच्छे काम में आते ही हैं। आप घर पे बैठे रहोगे तो ठीक है, आप चार दीवारों के अंदर है, आप बाहर निकलोगे और अच्छा काम करोगे तो पग पग पे कांटे हैं। आपको माला पहनाते हुए नज़र तो आ रहा है, लेकिन उसके पीछे कांटे तो जो चलते हैं उसको पता चलता है। लेकिन मैं उनसे नहीं डरती हूँ, मुझे उनको घर घर पुजवाना है और बहुत लोग जान भी रहे हैं। दस सालों में बहुत प्रचार प्रसार हुआ है, अभी भी बाकी है। अभी केवल 25% लोग जान रहे हैं, 75% अभी बाकी है। तो मैं सबको ये बताना चाहूँगी कि कलयुग अवतारिणी माँ रानी सती दादी इतनी कृपालु है जो मुझे सपने में आके दे सकती है। तो आप पूजा करके या उनकी भक्ति करके, उनका प्रेम करके क्या नहीं पा सकते हो, ये मैं मोहर लगा सकती हूँ। वो खाली हाथ नहीं जाएगा और उन्हें पूजना चाहिए। और मेरी स्टोरी, ये कृपा मेरे ऊपर बहुत बड़ी कृपा है। मेरे पीहर ससुराल कोई नहीं मानता था और आज सब लोग के घर में दादी की छवि है, रूप है माँ का, और सब पूजते हैं। तो मैं यही चाहूँगी।
कलयुग के देवता Baba Shyam की अगर बात करें तो उनके जिस स्वरूप की पूजा होती है, उनके जिस स्वरूप का ध्यान र, आ, आ, लगाया जाता है वो है उनका मस्तक। तो आपसे हम जानना चाहेंगे, कई लोगों को नहीं पता रानी सती माता का स्वरूप क्या है और किस स्वरूप में उनकी पूजा होती है।
माँ का स्वरूप त्रिशूल है।
त्रिशूल है, अब त्रिशूल में आप भगत किस रूप में उनको करते हैं, कोई लक्ष्मी रूप में पूजता है, कोई काली रूप में, कोई दुर्गा रूप में, कोई लाडली अपनी बच्चे के रूप में पूजता है। तो माँ का रूप त्रिशूल है और माँ को चुनड़ी और नथ और चूड़ा बहुत प्रिय है। जैसे बाबा को चूरमा का भोग लगता है, इस तरह माँ को पेड़े का भोग लगता है स्पेशल। और माँ को ये तीन चीज़ बहुत पसंद है, कारण कि सेठानी है और दुर्गा है तो चुनड़ी हर दुर्गा को, हर लेडीज़ को चुनड़ी पसंद है। माँ को चुनड़ी विशेष करके लाल चुनड़ी पसंद है।
Rajasthan में आप हैं, झुंझुनूं में आपका ससुराल है और आज तीज का महोत्सव है, तो इस तीज के महोत्सव पे आपकी तरफ से, रानी सती माता की तरफ से जयपुर वासियों को, राजस्थान वासियों को आप क्या कहना चाहोगे?
देखिए, तीज का पहले तो सबसे पहले बहुत बहुत शुभकामना। और माँ पार्वती की पूजा होती है, शिव की पूजा होती है, सावन का महीना है और सावन में हरियाली चारों तरफ छाई रहती है। तो माँ से प्रार्थना करूँगी कि माँ जितने भी भगत है उनके जीवन में हरियाली कर दे और तेरी जो लाल चुनड़ी है उसे अपने गोद में लेकर लाल लाल कर दे, यही प्रार्थना।
एक एक सवाल ये है, आपने भगवान शंकर का नाम लिया, माता पार्वती का नाम लिया और शुरुआत में सती का आपने नाम लिया था। सती की क्या है, इसके बारे में अलग अलग चीज़ें, कई भ्रांतियाँ भी हैं। लोग ये भी मानते हैं कि जो अपने पति की चिता पे जल गई वो सती हो गई। और एक हमने हमने Kalyug में तो सबने सीरियलों में, टीवी में ही देखा है, तो आपसे हम जानना चाहेंगे क्योंकि रानी सती माता का स्वरूप की आप पूजा करती हैं, करवाती हैं, उनका प्रचार कर रही हैं, सती की क्या परिभाषा है और एक्चुअल में सती क्या है?
देखिए, शिव की पूजा कर रहे हैं अभी, पार्वती जी कौन है सब जानते हैं कि सबसे पहला नाम यदि हम 108 नाम लेते हैं दुर्गा के उसमें, तो सबसे पहले सती का नाम आता है। माता अनसुईया के बारे में सब जानते हैं कि भगवान परीक्षा लेने आए तो तीनों को बालक के रूप में करके स्तनपान कराया। माता सीता जब लंका गई और आने के बाद उनकी सत्यता पे आ, सब बातें करने लगे तो माता सीता ने हाथ जोड़कर अग्नि को प्रकट कर अग्नि में समा गई। अग्नि का मतलब आप हम लोग जो मानते हैं, जो हम भोजन करते हैं वो अग्नि है, साक्षात हम जी उसी से रहे। जो हमारी आँखों का ज्वाला है वो अग्नि है। अग्नि में ही हम भोग लगाते हैं, बड़े बड़े हवन करते हैं, वो अग्नि है। साक्षात प्रमाण है ये सत्य का। पहले के ज़माने में बच्चों को छोटी छोटी शादी कर दिया करते थे और उनको बहुत तकलीफ़ मिलती थी कि है ना, वाइट कपड़े पहनने, खाना भी उनको प्रॉपर ढंग से नहीं दिया जाना, घर के इंसान जब काम करने जा रहे हैं पुरुष वर्ग, तो उनको कमरे में बंद कर देना कि उसका चेहरा नहीं देखना। वो फिर तकलीफ़ पा करके उस पर दहन कर देते थे अग्नि में कि इसको दुख ना मिले। वो सती नहीं है, वो पहले हुआ करता था कोई टाइम पे। आज बच्चा इतनी पढ़ गई है, वो ज़माना ख़त्म हो चुका है। आज बच्चा पढ़ी लिखी हो गई, चाहे वो गांव शहर कहीं भी हो, आज बच्चा इतनी पढ़ गई, इन चीज़ों पर कोई मतलब ही नहीं निकला। रानी सती दादी इनको द्वापर युग में वरदान मिल गया था माँ उत्तरा को, और इनका जन्म कलयुग में हो करके तेरह साल के उम्र में उन्होंने त्रिशूल रूप अपना धारण कर और कलयुग में दिखाया है। फिर भी वहाँ पर भी प्रमाण देना पड़ता है भगवान को हर जगह। जब झुंझुनूं पे विराजमान हुई तो लोग मानना नहीं किए कि भाई नहीं कौन सी देवी है क्या है। तो उनके भक्त राणा जी ने जब प्रार्थना करी कि माँ यहाँ कोई नहीं मान रहे हैं, तब माँ ने अग्नि प्रज्वलित करी अपने पूरे मंड के, जहाँ पूजा होती है वहाँ पाटा है, उसके चारों तरफ अग्नि प्रज्वलित हुई तेरह दिन तक। तब जाकर के लोग मानने लगे और कृपा होने लगी। तब माँ, कलयुग है ना, कलयुग में हर कोई जल्दी से विश्वास नहीं करता है। तो जब वहाँ से पूजने लगी और आज झुंझुनूं के अंदर लाखों के तादाद में भक्त आते हैं, चाहे फॉरेन के हो, चाहे गांव के हो, चाहे भारत के किसी भी कोने से। जब बाबा के आते हैं तो सालासर बाबा जाते हैं, खाटू बाबा और झुंझुनूं, ये तीनों जगह दर्शन होते हैं। और माँ के मैं मानती हूँ कि जितने भी स्वरूप है, कोई बोलते हैं कि दादी बोलते हैं, हम एक लेडीज है, जब बच्ची जन्म लेती है ना तो बेटी के रूप में होती है, जब ससुराल जाती है तो बहू हो जाती है, फिर जब माँ बनती है तो माँ कहलाती, बच्चे को जन्म देती है तो माँ कहलाती है, और जब पोता होता है तो दादी कहलाती है। तो माँ तो एक ही है, रूप उसके अलग-अलग है। जब त्रिशूल रूप आ गया तो माँ के सारे रूप उसमें समा गए। तो मैं तो जब भी पूजा करती हूँ नवरात्रा की, चाहे लक्ष्मी जी की, चाहे किसी, तो उन्हीं माता को मान करके मैं पूजा करती हूँ। और मैं आज उनके बदौलत यहाँ तक हूँ और बहुत लोग आते हैं और प्रेरणा लेते हैं और जाते हैं, उनका काम भी होता है। मैं नहीं करती हूँ, करती वो है, लेकिन एक बोलते हैं ना टॉर्च मेरे हाथ में दे दिया तो अंधेरा है, मुझे टॉर्च दिखाने का परमिशन मिला हुआ है तो मैं टॉर्च दिखाती हूँ और उस रोशनी पे लोग चल पड़ते हैं। तो मैं अपने आप को बहुत तकदीर वाली मानती हूँ कि मैं उस लायक हूँ। बोलते हैं ना क्लास में एक मॉनिटर होता है, तो शायद मुझे एक छोटी मोटी मॉनिटर का रोल मिला हुआ है, तो मैं उसको लेकर आगे चल रही हूँ।
एक आखिरी सवाल यह है कि आ, हमें पता पड़ा कि आपने करीब तेरह हज़ार पीपल के वृक्ष लगाए हैं या उसका संकल्प लिया है, और आज से ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आह्वान पर राजस्थान के मुख्यमंत्री जी ने एक पेड़ माँ के नाम का आज से आरंभ कर दिया और कई करोड़ पौधे लगाने का जो कार्य है वो आज से शुरू हुआ है। तो आप, क्योंकि आप तेरह हज़ार पीपल के वृक्ष आप लगा चुके हैं और मुख्यमंत्री जी के, प्रधानमंत्री जी के इस आह्वान में आपकी तरफ से क्या कुछ योगदान रह सकता है?
बहुत अच्छी बात है, इस काम को करना चाहिए। मैंने तो पाँच साल हो गए मेरे को पीपल का वृक्ष लगाने का, बाकी तो लगाए रहे, लेकिन तेरह हज़ार पीपल का वृक्ष लगाने का संकल्प भी इसलिए लिए कि एक स्कूल में मैं गई, हम लोग संस्था में संस्कृत स्कूल में कॉपी और किताबें बांटते हैं, सामाजिक काम कर रहे हैं। तो वहाँ एक बच्ची को जाने से मना करी, दोपहर का टाइम था। मैंने कहा क्यों मना कर रहे हो? बोला उसमें भूत प्रेत रहते हैं।
तो मेरे को ये अटपटा सा लगा। मैंने कहा हर चीज़ का एक समय होता है, हम भी सोते हैं दोपहर को, उठाना नहीं चाहिए। इसी तरह से किसी पेड़ को हिलाना नहीं, गलत बात मत बोलिए इसमें ये है। और कई स्कूलों में, मंदिरों में पीपल को कटाने लग गए भवन बनाने के लिए। तो हमारे देवतुल्य जैसे पेड़ को काटेंगे तो हम आने वाली पीढ़ी को क्या शिक्षा दे सकते हैं? ऐसे तो हम एक तरफ बोलते हैं कि धर्म को बढ़ाओ और एक तरफ हम काट करके अपने महल तैयार कर रहे हैं। तो इसका उल्लंघन करने के लिए मैंने तेरह हज़ार पीपल वृक्ष का संकल्प लिया कि जब जब होगा मैं करूँगी। और पीपल वृक्ष लगाने में मुझे बहुत तकलीफ़ आती है। पार्क में लगाती हूँ तो लोग मुझे मना करते हैं कि हमारा घर है, जड़ बहुत फैलता है, तो उनको समझाती हूँ, लगाते हम लोग दूर ही है, शमशान में लगाया है जगह जगह हम जा कर के। कोई बोलता है लेडीज़ शमशान में नहीं जाना चाहिए, मैंने तो जा कर के लगाया है, मुझे तो कोई भूत प्रेत नहीं पकड़ा है, आराम से लगाई हूँ। और हर इंसान को पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए, इसे हरियाली तो है ही, पानी की जो हम आज दुविधा देख रहे हैं, बहुत दिक्कतें आ रही है पानी की, वो पानी की समस्या दूर होगी और वातावरण स्वच्छ होगा। तो हमारा एक इंसान को पांच पेड़, वो एक बोल रहे हैं, मैं तो बोलती हूँ पाँच पाँच लगाए, जब लगाने निकले ही हैं तो पांच पेड़ का संकल्प ज़रूर ले। पांच बोलते तो दो तो लगता ही लगता है। तो मैं यही चाहूँगी कि अपने जगह में भी और अपनी कॉलोनी में भी इतना भी प्रण ले ले कि अपनी जगह को ही स्वच्छ कर ले तो भी बहुत है, लेकिन लगाए ज़रूर।
ये थे हमारे साथ अरुणा जी और इनका साफ तौर पर कहना है कि हर परिवार में माँ और पिता दोनों का हाथ होना ज़रूरी है, दोनों का साथ होना ज़रूरी है। तो जिस प्रकार से कलयुग के देवता Baba Shyam पिता की भूमिका निभा रहे हैं, वैसे ही कलयुग की देवी नारायणी या फिर रानी सती माता एक माँ की भूमिका निभा रही हैं। और रानी सती माता को और ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए, उनकी कृपा और लोगों तक जाए, उसके एक अभियान में अरुणा जी लगी हुई हैं। और साथ ही साथ ना सिर्फ उनको पहुंचा रही हैं लोगों तक, बल्कि उनकी कृपा भी लोगों तक पहुंच रही है, इसे भी ये सुनिश्चित कर रही हैं। और रही बात मुख्यमंत्री जी के एक पेड़ माँ के नाम अभियान की, तो अरुणा जी का साफ तौर पर कहना है कि बहुत अच्छी ये कोशिश है और एक क्यों, जितना आपसे हो सके कम से कम उतने पेड़ ज़रूर लगाने चाहिए। और तेरह हज़ार पीपल के वृक्ष ये लगा चुकी हैं और इसी प्रकार ये अपने इस धर्म की इस यात्रा पर रानी सती माता के इस प्रचार प्रसार पर ये निकल चुकी हैं। आगे कितना ये सफल होंगी ये तो ये जाने या फिर जानेंगी रानी सती माता। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।